नमस्कार दोस्तों, आप लोगों के लिए फिर मैं आज एक नया वीडियो लेकर उपस्थित हो रहा हूं। आपको पूरा ये वीडियो देखकर मेरा वीडियो को आप शेयर कर देना, क्योंकि मैं हर बार आपके लिए ऐसा ही jhandi munda tips वाला वीडियो लेकर आपके पास आऊँगा। ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त तक शेयर कर देना, क्योंकि कोई भी कोई भी दोस्त jhandi munda खेलने के टाइम में ना हारे, ये हम मेरा मकसद है। मैंने जो भी जाना सीखा वो मैं आप लोगों के लिए सिखाऊंगा, क्योंकि jhandi munda का मेरा वीडियो बहुत काफ़ी दिनों से मेरा इस चैनल में jhandi munda का वीडियो है। आप लोगों ने बहुत प्यार दिया, बहुत देखा और टिप्स लेकर कोई दोस्त बहुत जीतने का मैसेज भी मेरे को किया, कोई हारने का मैसेज किया, सर फिर दूसरा वीडियो बनाइए बोल के आ, मेरे पास बहुत मेल आए और मैसेज आ गए, फ़ोन भी आ गए। इसीलिए मैं आज थोड़ा छोटा वाला ये वीडियो लेकर आ रहा हूँ। आप कहीं भी jhandi munda खेलने जाते हैं तो सबसे पहले क्या करना है ये बताऊंगा। आप खेलने जाने से पहले वहाँ जाकर क्या करना है, वो खिलाने वाला जो भी होता है jhandi munda खिलाने वाला, उसके पास आपको देखना क्या है उसके बारे में बताऊंगा, क्योंकि वो आपको देखता ही देखता बहुत लूट लेता है। इसीलिए आपको मैं यहाँ से आपको बताऊंगा, कुछ बताऊंगा तो आप वहाँ जाकर खेलने के टाइम में वो बात करने से आप थोड़ा भी थोड़ा भी जीत कर आएंगे तो मेरे को ये वीडियो का मकसद वही है, आप लोगों को लिए जिताने का मकसद मेरा है। इसीलिए वीडियो को पूरा देखना दोस्तों, वीडियो को पूरा सुनना। इसीलिए मैं बोलता हूँ कभी भी आपको वीडियो बीच में स्किप मत करना। मैं आज को आपको बताऊंगा कि आप सबसे पहले वहाँ जाकर क्या करना है। सबसे पहले आपको वो खिलाने वाला जो भी होता है उसके पास कमती में आपको 10 मिनट वो खिलाने के टाइम में कैसे खिलाता है, क्या करता है, क्या क्या उसका ट्रिक होता है, उसको बारीकी से समझ लीजिए। 10 बार में वो कितने बार क्या क्या ज़्यादा निकल रहा है उसको आपने दिमाग में रखना है। उसने 10 बार में आपको 6 बार jhandi munda में कोई मुंडा निकाल लिया, काला पान निकाल लिया, ऐसा देखना है उसको। और आपको क्या देखना है, किसके पास ज़्यादा पैसा डाला हुआ है उसको वो नहीं निकालता है। इसीलिए आपको किसके पास थोड़ा पैसा लगाए हैं, सब लोग ने दोस्त मिलकर वहाँ पर पैसा लगाते हैं, वो सबसे ज़्यादा पैसा जहाँ लगाता है वो खिलाने वाला वो क्या करता है, सबसे कम पैसा वाले में आ, पारने से उसका क्या होता है कि सबसे कम पैसे वाले में पारने से उसको फ़ायदा ज़्यादा होता है। इसलिए आपको देखना है दस बार वो हिलाते समय खेलते समय जाते ही पैसा लगाना नहीं है, उसको छः बार दस बार पंद्रह बार उसको हिलाते टाइम में देखना है कैसे हिलाता है, ऊपर नीचे हिलाता है, रोलिंग में हिलाता है, कैसे हिलाता है, उसको देखना है, उसके बाद खेलना है दोस्तों। आपको जाते ही पैसे मत लगाइए, वो फिर आपको वो ज़्यादा थोड़ा थोड़ा पैसा लगाने के टाइम में वो आपको पार देता है और ज़्यादा पैसा लगाने के टाइम में वो लूट लेता है। इसीलिए आपको जाते ही खेलना नहीं चाहिए, थोड़ा टाइम उसको देखकर और वो कैसे थोड़ा पैसा वाला में ज़्यादा पारता है कि बड़ा पैसा वाला में ज़्यादा पारता है, वो देखना चाहिए। इसीलिए मैं बोलता हूँ जब भी जाते ही पैसा मत लगाइए, क्योंकि थोड़ा देर देख लीजिए वो क्यों कौन सा ट्रिक से खेला है, क्या कर रहा है और कौन सा ज़्यादा पैसा वाला में पार रहा है, थोड़ा पैसा वाला में पार रहा है। एक बार झंडी आता है तो फिर दूसरे बार क्या आता है, उसको देखकर बारीकी से समझकर तब खेलिए दोस्त। इसीलिए मैं बोलता हूँ आपको ज़्यादा ही मत पैसा लगाना। दोस्तों मैं फिर और दूसरा वीडियो लेकर आऊँगा, अभी के लिए बस इतना ही सा ही। आपको जो भी बोलना है कमेंट में बोलिए, वीडियो बनाना है या फेस वाला वीडियो बनाए या क्या बनाए वो आपको कमेंट में लिख देना। और आपको बड़ा गोटी वाला, छोटा गोटी वाला, मीडियम गोटी वाला कौन सा वाला वीडियो चाहिए वो भी आपको लिख देना है। मैं गोटी के साथ डेमो के साथ आपके साथ फिर उपस्थित होऊंगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों।